यह नमस्कार दोस्तों मैं बिर आर्चोगे श्बाइब करता हूं आपके अपने टोफ कमांड़ फिजिकल टिप्स आज की जो कमांड़ फिजिकल टिप्स हो बहुत खतरना टिप्स लाट तहूं कि यह कहीं न कहीं आप में एक रोग है जब कि आपको पता नहीं है ठीक है आप जितने भी बचे जो फोर्स के तैयारी करें चाहिए वो आर्मी के तैयारी ले लिजी ऐसे सी जीडी की, एंडिये की, नेवी, एर पोर्स, अगर आप इनकी किसी की भी तैयारी करें लाड़नों और आप में भी विगर हस्त में तुं करने के गर आपको आदत लग रखे यहनी जो हर्ष ने तून है ये एक प्रकार का रोगण मैं आपको बता दूँ ये बिमारी एक प्रकार की बहुत सारे बच्चों को ये इसकी लट लग जाती है इस एंज में जो एज का कराइटेरिय मैं आपको बता हूँ 16 साल से 20 साल की एज में इसकी लट लग जाती है बहुत सारे बच्चों को और इसकी लट के वज़े से आपका अगर सपना इनफोर्स में जाना का है तो आप ये बूल जाएए कि आपका इनफोर्स में जा सकते हैं उसके पीछे रीजन क्या है मैं आपको बताता हूँ कि हस्त में तुन के वज़े से आपकी गुटनों में जान नहीं रहेगी तो सिदी से बातावा आर्मी के रनिंग नहीं कर सकते SSJD की फीजिकल की तैयरी नहीं कर सकते एंडिये के लिए माइंडली अफसेट बहुत ज़्यदा इस्ट्रोग होना पड़ता है लेकिन अगर आपको यह लख लग जाती है तो आपका पूरा ध्यान इसी में पूरा दिन खतम हो जाएगी बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि जब 16 से 20 साल की एज की उमर में उसका नहीं करनी चाहिए नहीं तरह बहुत सारे बच्चे आपका जो बड़े आपके जो कुछ गार्दन मन रखेंगे वह भी जो दूसरे लटके होते हुए और बिगारनी में लगा रहते हैं कि हस्ट में तुन बहुत बहुत अनवार है शरीर के लिए मांस एक्तनाव खतम करता है, ऐसा कुछ नहीं है लाड़ दो, नाइट फेल होता है कई बार, ठीक है, ठीक है, तो बोलते हैं कि फिर ऐसा नहीं होगा ता नाइट फेल में आपका निकल जाएगा, मतलब कि आपके जो इस परम है, वो नाइट फेल में निकल जाले, उसकी वज़े से यह आदत पढ़ती है, तो यह आदत आपको होनी नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखी, ठीक है, यह चीजें बिलकुल नहीं देखनी है, हस्ट में तुन करना आपके लिए हानी का रख एमान के चलिए, इसकी वज़े से आपका शरीर बहुत कम ज उसमें बिलकुल जाने रहेगी, और जब जान है तभी जान है लाट लो, बिना जान के जान नहीं है, इसलिए दबा के खाना पीना है, लेकिन इस परकार के रखत नहीं करना है, हस्ट में तुन, अगर मान लो किसी का नाइट पेल हो रहा पनदा दिन, बीज दिन में, तो ए कि धार्मिक गर्ण जैसे अगर आप मुस्लिम हो तो कुरान या हिंदू तो गीता और भी जैसे महाबारत इस प्रकार की कोई भी प्यारा सा सोंग हो दार्मिक आरती वारती जो भी उसको सुनते रहना है ठीक है नायट में सोते वक्त अगर आपके मन में इसे सपने अपने आते ठीक है तो इसके बहुत ज़्यदा नुक्साना अगर आपको भी इसकी आदत है या इससे रिगार्डिंग और भी कोई क्यूशन तो आप कमेंट ओक्स में कमेंट कर दीजी मैं आपको क्लेर कर दूँगा लाड़ लो जै हिंद जै भारत